असलाम अलिकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लखनव के कटे मसाले के कीमे की रेसिपी जो बहुत जादा टेस्टी बनता है टेस्टी होने के साथ साथ बनाने में भी बहुत एजी है तो ट्राइ जुरूर कीजिएगा तो चलिए देख लेते इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया कीमा बनाने के लिए हमने यहां पर 500 ग्राम कीमा लिया है कीमे को अच्छे से क्लीन कर लिया है अब एक वेसल रख लिया है इसमें एक नट मिक्स करेंगे और मतलब फ्राइए करेंगे एक मिनट के लिए और एक मिनट फ्राइए करने के बाद इसमें को साबुत मसाले जाएंगे तो देख लेते हैं वन टीस्पून जीरा वन टीस्पून काली मिर्च एक बड़ी लाइची यानि काली लाइची एक फूल जाबित्तिरी का एक इंच का दाचिनी का टुकडा दो हरी लाइची चार लॉंग और एक तेशपता एक कर देंगे इस रेसिपी में जितने भी इंग्रीडियन में यूज कर रही हूं वह सब आपको डिस्क्रिप्शन वक्स में मिल जाएंगे तो चेक कर लीजेगा अब देखें यहां पर प्याजों को हमने एक मिनट के लिए भून लिया है जब ए पांच मिनट के लिए उसके बाद अब इसमें एक करना है छी से साथ लहसुन के कलिया बारी कटके हुई एक इंच का दुकड़ा बारी कट किया हुआ तो यह एड़ कर दिंगे अब इसमें नमक करेंगे तो वन एंडर हाफ टी स्पून यानि देड़ छोटा चमच हमने यहा खाना पसंद करते हों और दीखिए अच्छे से सब्सक्राइब करना है अब इसमें एड़ करना है में टमाटर तो दीखिए दो बड़ी साइस के हमने टमाटर लिए इसको मिक्स करेंगे और बस इसका लिड़ लगा देंगे यहां पर हम कवर करकर इसको पंदरा मिनट अब यहां पर flame को Bhandt कर दिंगे रअपय है एक माम दस्ता लेंगे इसमें कूटेंगे निया लुपक करतु है आप यहांपर किमे को चेक कर लेते हैं तो दीह सब आब 12 मेरा गया सब आपना पनी रीलीस करेगा किमे में पानी प्यास का पानी टमाटर का यह उसी में कुक हो जाएगा फिर दही भी एट करेंगे हम अब देखिए अब टमाटर सॉफ्ट होने लगे हलका सा यह मस्से मेश कर दिंगे अब इसमें जाएंगे देखिए पांसू की साबुत लाल मिर्च और जो हम धनिया कूट कर रहा हुआ था मुझे इंस्टेग्राम पर कर सकते हैं अब देखिए यहां पर कीमे को हमने कवर करकर पांच मिनट और पकाया उसके बाद इसको खोल कर देखेंगे कीमा भुनने लगा है और यहां पर हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाया था पांच मिनट के लिए जब यह इस तरह से लगे देखिए अच्छे से तब इसमें हमने दो बड़े चमबाच यानि टूटेबलिस्पून दही एट कर देना है कीमा बहुत अच्छे से भुन गया तब इसमें हमने दही एट किया और पांच यहां पर हमने हरी मिर्च ले लिए यह कम तीखी बाली इसलिए मैंने हाइफ फ्लेम कीजिए और अच्छे से भून लीजिए जितना अच्छे हम भूनेंगे नहीं अच्छे इसमें टेस्ट आएगा कीमा अच्छे से भून चुका है तो इसमें एट करेंगे हाफ टीश्पून करम मसाला पावडर और एक मुठी कट गया हरे धनिया एट कर हैं आप इसमें को सब्सक्राइब कर सकते हैं पूरी के साथ पराठे के साथ तंदूरी रोटी के साथ रुमाली रोटी के साहरे एक लड वाह ड़ीजित बढ़ perform क LAUGH करें इंशालला नई रेसिपी के साथ फिर हाजिए ऐसी आपार में और सारै पीस!